असलाम लेकुम जी अभी करोना से हमारी जान छुटी ही नहीं थी एक और वाइरस जो के मंकी पॉक्स है जिसका नाम उसे संसे नहीं फिलाई हुई है और हर कोई परेशान है इसी में मुझतल है इसी परेशानी में कि कब बुझी ये पाकिस्तान आएगा दुबारा से लागड लेकिन आप कुछ अफरीका से बाल कुछ यॉर्पी मुलकों में और अमेरिका वगारा में आगे हैं इसका खत्रा बढ़ गया कि शायद ये बाकी मुलकों तक भी फैल सकता है तो सबसे पहले हमें समझने की बात है कि ये गंदे कंटेजिस वायरस जो होते हैं ये आते क्यों ये हमारी अपनी इंसानों की हरकतों की वरे से आते हैं जब हम अपने इंसान नेचर के साथ छेड़ चाड़ करते हैं उसके गंदी हरकते करते हैं जब सब्सक्राइब इंसान की वरे से आया जब इंसान बंद्रों के साथ गंदी हरकते की सक्स वगरा किया तो बंद्रों से सब्सक्राइब और पाकिसानों में आया तो मंकीश भी इसके साथ इसके घृट्स जयाकिन कि है अराम गंदी चीज किया तो बात करते हैं कि मंकीश के पर सबसे पहला जो केते था इसके बार महीना के पहले सके कैस के ही और और अमेर कुछ वीरिस की एक भाईरस भीक्ष में निखाए YOUR जारोिस आघे थी दूसरी आता स्कतर यह बार का..? यहींरोड आगे index की जाता जाता है जासे करोना एक वे टो आख के सांस लेमें की वज़ाजे बैठेन है उस रूम में बैठेना तो भी फैल जाता था लेकं ये जो monkey pox है ये इतना ज्यादा खतरनाक नहीं है कि ये जैसे आप कह सकते हैं कि कोड की बिमारी थी पिछले जमानों में ये बिलकुल उस जैसी है ये ऐसे एक दूसरे के पास बैठने से सांस लेने से हवास से एक दूसरे आप नहीं फैलेगी ये ऌब किसी इन्फरेक्टेट परसन को तक तर्सक्रीज को टच करेंगी मतलब कि टचश करने से लोगी ऐसे दूसरी जगों से नहीं थे फैह से मिलेगी फिर जैसे करोना बात यह है कि फैलेगा भी उसी वक्त जब आपको किसी इंफेक्टेड परसन को सिंप्टम्स शो होने शुरू हो गए हैं उसके बाद यह आगे किसी दूसरे बंदे को फैलना शुरू होगा उससे पहले यह इतना खतरनाक नहीं फैलता नहीं इतना ज्यादा तो सबसे में किसके कैसे पता चलेगा कि वाइरस हो गया है तो वैसे तो यह जो बैमारी है मौकी पॉक्स की एक सेल्फ लिमिटेड बैमारी है कि जो के दो से चार हफ्तों के दिरम्यान खुद ही खत्म हो जाती है लेकर जैसी वाइरस आएगा आपको लगेगा बेक्रोना के तरह इसके ब अदर गुठ्रों में गुठ्लियां सी बन जाएंगी आपकी फिर उसके बाद अगर आप बहुत ज्यादा इम्म्योन डेफिशेंस है मतलब कि आपका सही तरह जो बाड़ी का डिफेंस मेकनिजम है वह सही तरह काम नहीं का तो आपको ज्यादा बाड़ी सही तरह वाइरस को कंट्रोल नहीं कर सकती तो आपको फिर आखरी हाथ तो खोगा कि आपको जो है हाथों पर चेहरे पर और बाकी जो पर पाउं पर टांगों पर लिजिंस बनेगी जिसके चोटे-चोटे दब्बे बंदे जैसे का आप साइट पर देख भी सकते हैं यह बनेगी इसमें पानी जब फटेंगी तो और ज्यादा पहलेगा इसलिए इनको जितनी जल्दी हो सके कंट्रोल करें तो ज्यादा परेशान होने की बात ने सिर्फ अपनी इम्यूनिटी को सट्रांग रखें अपना फूर जो है अपनी डाएट जो है उसको फूर्स बगारा लें और बाकी जो ची करने का खतर है वह बहुत काम है तकरीबन 3-6 पीसद है और बहुत ही ज्यादा का पहले कि बूड़ा शक्स है उसकी अच्छी नहीं और भी कि बमारी या पहले जैसे ब्लड पैसर की यह शुगर बगारा कहलें तो फिर तकरीबन 10-11% कहीं पर रिपोर्ट हुआ है कि यहां त और इसका भी अभी तक कुछ खास इलाज फिलहाल तक तो नहीं है लेकिन अलबता कहते हैं कि जो स्माल पॉक्स की वैक्सीन थी वह भी इसके खलाफ भी काम करती है कुछ हाथ तक तो इसलिए पिछले दुनों मैंने कुछ खबर देख रहा था कि अमेरिकन तकरीबन 100 बिलिय आपको इस मौकी पॉक्स को समझने में मदर करेगी और इससे बचने में ज्यादा परिशान होने की पैने कोने की जरूरत नहीं आजी इन्शाला मिलते हैं जल्द किसे एक लिए वीडियो में तब तक के लिए इसाज़र दीजिए